तो भैया जैसे हमारी Chalu Appi ने रोना धोना ये सब मचाया हुआ था और ये कहा था कि मुझे रोना आता है, मेरी लाइफ ऐसी है, अगर आपको लगता है हम बहुत खुशहाल हैं तो हमारे में भी लड़ाई झगड़े होते हैं, मतलब उन्होंने हिंट दे दिया था लड़ाई झगड़े होते हैं, तो हमें भी ऐसा ही लग रहा था कि इनके वाकई में कुछ कहा सुनी हुई है किसी बात को लेके। अब कहा सुनी तो कर ली फ़नी भाई ने, लेकिन फ़नी भाई ने सोचा कि भाई अब मैंने जो है ना, मतलब आगे कुआं पीछे खाई वाली बात होगी, मनाऊँ तो क्या करूँ, नहीं मनाऊँ तो क्या करूँ। तो बेचारे की मनाना शुरू हो गया और पैम्परिंग शुरू हो गई। और पैम्परिंग किससे शुरू हुई है? आटा किसने गूंदा ये तो दिखाया ही नहीं है, लेकिन आटा गूंदा हुआ है और पराठे बनाने के लिए आ गए हैं। और साथ साथ ये भी कह रहे हैं कि चिड़चिड़ी हो गई है। क्या है पूरा मैटर, आइए बताते हैं। पॉडकास्ट को एंड तक सुनिएगा। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को subscribe कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि आने वाली मेरी video की नोटिफिकेशंस आपको मिल जाए। तो हमारी जो Chalu Appi हैं वो व्लॉग लेकर आ गई हैं और रोना धोना उनका कुछ ज़्यादा ही हो रहा है, यानी कि पिछले दो तीन व्लॉग से वो यही बता रही हैं कि रोना धोना चालू है, रोना धोना चालू है। तो लोग आंकड़े लगा रहे हैं और कमेंट भी कर रहे हैं, यहाँ तक भी लोग ये तक भी आंकड़े लगा रहे हैं कि अब ससुराल जाने की बारी आ गई है तो मैडम को घबराहट हो रही है और रोना धोना इसीलिए शुरू हो गया है। खुद अनहाइजीनिक हाथ से सारी चीज़ें डालने वाली वो अपने शोहर को सिखा रही है कि आटा जो है वो किसी बर्तन से निकालना चाहिए था, स्पून से निकालना चाहिए था। मतलब सूखा आटा तो नॉर्मली आदमी हाथ से निकाल ही लेता है, हाँ वो अलग बात है कि कटोरी से भी निकाल लेते हैं, कैसे भी निकाल लेते हैं, लेकिन तुम जो हर चीज़ को हाथ से खल खल के, हाथ से कल करके डालते हो वो कुछ नहीं है। मतलब वो कहावत सुनिए ना, नौ सौ चूहे खा के बिल्ली हज को चली। या फिर एक और कहावत है जो मेरे ननिहाल में बहुत ज़्यादा बोली जाती, मेरी मामू की बेटी है ना, वो बहुत बोलती थी, वो ये कहती थी खुद को मतलब दूसरों को नसीहत खुद को फसीहत, <laughs> ये कहावत थी। मुझे एक्चुअली वो समझ में नहीं आती थी, लेकिन जैसे जैसे हम थोड़े बड़े होते चले गए तो मुझे इस कहानी का मतलब समझ में आ गया, यानी कि दूसरों को नसीहत करने वाला खुद ही वो उस चीज़ को इम्प्लीमेंट नहीं करता है। जिस तरह से चहक रही हैं और ये कह रही हैं कि फ़नी ने बताया कि मैं आज पराठे बनाऊंगा और ये आज इसकी तबीयत ख़राब है और वो शूट करेगी, मतलब तबीयत ख़राब में वो शूट कर सकती हैं और हंस हंस के खिलखिला के बातें कर सकती हैं, लेकिन पराठे नहीं बना सकती। ओ ये कैसी तबीयत ख़राब है भाई? ये तबीयत ख़राब नहीं है, ये तो नौटंकी है, क्योंकि ये कंटेंट क्रिएशन है। क्योंकि कंटेंट क्रिएशन नहीं होता तो ये कैसे दिखाने का मौका मिलता। ओ फ़नी भाई कितने अच्छे हैं, ओ फ़नी भाई तो बहुत ही अच्छे हैं, अपनी वाइफ का कितना ख्याल रखते हैं कि उनके लिए पराठे तक बना रहे हैं। लेकिन ओ फ़नी भाई को ये समझ में नहीं आता कि उनके घर में अम्मी पापा सब इनका व्लॉग देखते हैं, उनके यार दोस्त देखते हैं, वो क्या सोचते होंगे और क्या कहते होंगे। जबकि अगर इनके घर में कोई और नहीं होता तो समझ में आती कि अपनी वाइफ की मदद करना, हेल्प करना या बीमारी में या परेशानी में उसके लिए कोई काम करना बड़ी बात नहीं है, कर सकते हैं। शौहर को आया हमारे हुजूर का भी फरमान है, लेकिन जब तक, जब तक कोई और करने वाला ना हो। भाई चलिए मैं गिनवाती हूँ। वो बच्ची, मतलब sorry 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 मैंने बच्ची बोला, बच्ची नहीं है वो एटीन प्लस है, मतलब वो रिज़ा, मतलब वो डॉटर खाला, मतलब उनकी अम्मी, और तो और अगर इनको भी अवॉइड कर दिया जाए कि चलो वो भी नहीं है तो एटलीस्ट और कुछ नहीं, नानी तो है। जब नानी अपने लिए खुद का खाना बना सकती हैं और अपने कमरे में गैस चूल्हा सब चीज़ रख कर, तो दो लोगों के लिए दो रोटी नहीं डाल सकती। इससे पहले भी तो नानी ने कितनी बार दावत कर करके उनके लिए खाना बना बना के इनकी दावत करके बुलाया है ना। अब फिर जा रही हैं, और जब कभी फिर जाएंगे आप नोट कर लेना, जब नानी वहाँ पर होती हैं तो कहती हैं अम्मा ने हमारे लिए ये बनाया है, अम्मा ने हमारे लिए ये बनाया है, आज हमारी दावत अम्मा के घर है, तो वो भी डाल सकती थी। चलो अम्मा को भी अवॉइड कर लेते हैं, भाई वो बड़ी बुजुर्ग हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग आ जाएंगे, इनके पड़ोसी भी और अड़ोसी भी, पड़ोसी भी, अड़ोसी समझ जाओ कौन यहाँ के, पड़ोसी समझ जाओ कौन कहाँ के, ठीक है। तो वो आ जाएंगे मुझे सीख देने के लिए, और इस उम्र में अम्मा खाना बनाएंगी और अम्मी कैसे खाना बना सकती है, भाई वो तो अम्मी है, वो तो सिर्फ सोफे पे बैठती हैं, और डॉटर खाला बेचारी नीचे का करे या ऊपर का करे, और, और टीज़ा तो बच्ची है, बच्ची नहीं है वो, वो इतने अच्छे पराठे ऑलरेडी बना रही थी, लेकिन ये कंटेंट क्रिएशन है। चलो उन सबको भी अवॉइड कर देते, नहीं बना रही कोई बात नहीं, भाभी के यहाँ से आ जाती दो लोगों के लिए बनकर, उनके यहाँ तो बहुत सारे हेल्पर भी हैं। अच्छा शहरी में तो वो भी उठती होंगी ना, कुछ ना कुछ तो बनाती ही होंगी ना, बट नहीं भाई सारी बातों को मिट्टी डालो ना, वो बात है ही नहीं, वो प्रॉब्लम ही नहीं है, प्रॉब्लम नहीं है किसी भी चीज़ में एग्जैक्टली, ये है कि कंटेंट क्रिएशन है। इसलिए चलो भाई चलो मैं पराठे बनाता हूँ, और पराठे ऐसे बनाए ऐसे बनाए, मतलब उसने सही से बताया नहीं और उसने दबा दबा के, उन्होंने जानबूझ के कहा होगा दबा दबा के बेलो, जिससे कि जो वो रोटी चिपक जाए, लोग हंसें, इंगेजिंग मिले video को। वाह चालू अभी क्या दिमाग लगाया है, वाह। कहती है नमक नहीं है आटे में, आओ लाओ हम नमक मिला दें। जिसने भी आटा तैयार किया, गूथा मतलब आटा डो तैयार किया, उसने नमक नहीं मिलाया, जबकि पता है कि सहरी में पराठे ही बनते हैं, पराठे फीके तो नहीं होते। हाँ अगर आटा रोटी बनाने के लिए तैयार किया है तो वो एक अलग बात है कि बहुत सारे लोग रोटी में नहीं डालते और बहुत सारे लोग डालते हैं, जैसे कि मैं हमेशा ही आटे में नमक ज़रूर डालती हूँ, चाहे फिर वो रोटी बने या फिर पराठे बने, जबकि पराठे तो बहुत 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 कम बनते हैं हमारे यहाँ, रोटियाँ ही बनती हैं, बट मैं कह रही हूँ रोटी के लिए भी मैं नमक ज़रूर डालती हूँ, बहुत कम डालती हूँ लेकिन डालती हूँ। लेकिन कहने का मतलब ये है कि यहाँ आटा तैयार किया गया पराठे के मतलब का, तो लाओ मैं तैयार कर देती हूँ, क्योंकि इस तरह से गूंधे हुए आटे में या तो आप जो है ना पहले से मिक्स कर लो तो वो अच्छी तरीके से मिक्स हो जाता है, या फिर गूंदते गूंदते जब आप मिक्स करते हो तो वो बहुत अच्छी तरीके से मिक्स हो जाता है। तो उसमें जो है ना जब आप एक बार तैयार कर दो, उसको सेट कर लो और उसके बाद आप आटे को मिलाओ, वो प्रॉपर तरीके से मिक्स नहीं हो पाता है। इतनी तो समझ होनी चाहिए ना। ओ मैं भी किसके बारे में बात कर रही हूँ, समझ और इनको ना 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 ना। हंस हंस के कह रही हैं प्लीज़ हम बना देते हैं, छोड़ो ना छोड़ो ना। ओ my God, ये मुझे ऐसा लग रहा था पराठे ना बनाने के लिए ना कहकर किसी और चीज़ के लिए कह रही हैं, जैसे कोई ऐसे कहते थे ना आओ आओ आप प्लीज़ आप कुछ गाना गा के दिखा दो, आओ प्लीज़ आप डांस करके दिखा दो, जैसे उसके लिए मना करते हैं ना <laughs> या फिर आप समझ जाओ, इसलिए तो बिल्कुल एग्जैक्टली उस तरह से मना कर रही हैं।
हाँ, कैमरे से याद आया, कैमरा पकड़ने के लिए अगर तबीयत ही ख़राब थी तो जैसे एक दिन आपने देखा होगा कि फनी सो गए थे सहरी में और मैडम को शूट भी करना था, क्योंकि कंटेंट क्रिएट नहीं होगा तो मैडम को अर्निंग कैसे होगी, तो उन्होंने क्या किया था, स्टैंड पर लगा दिया था फ़ोन को और लगातार किचन में काम कर रही थी। ये ना केवल रिंग लाइट लगाती हैं, उसी में जो है स्टैंड भी होता है, यानी कि वो जो है फ़ोन होल्डर भी होता है, उसमें फ़ोन को अटैच कर देती हैं और अपना काम करती रहती हैं। तो मेरा कहने का और समझाने का मतलब ये है कि अगर ये कंटेंट क्रिएशन नहीं होता तो ये सारा काम भी हो सकता था कि तुम्हारी तबीयत ख़राब है, तुम आराम करो और मैं ये बना लेता हूँ। लेकिन अगर वो आराम करती कमरे में तो ये जो चुलबुली चुलबुली सी जो बातें हो रही हैं ना, नोटी नोटी सी बातें जो हो रही हैं, और नहीं मनाना रूठना मैं बना दूंगा, और तुमने चम्मच से आटा क्यों नहीं निकाला, चम्मच से रियली चम्मच से आटा निकालते हैं, उसके लिए अलग स्पैचुला टाइप का कुछ आता है जिससे आटा निकालते हैं, या फिर कटोरी वगैरह से लोग निकालते हैं, या फिर कोई छोटी प्लेट उसके अंदर डाल कर रखते हैं उससे निकालते हैं। तो ये सारी बातें नहीं होती तो उतना मज़ा नहीं आता ना। तो Chalu Appi है, उनको बहुत अच्छी तरीके से पता है कि उनकी ऑडियंस को क्या चाहिए। अब घी लगाने की बारी आ गई, चम्मच से तो कर सकते थे, वाह, जैसे तुम चम्मच से ही करती हो ना, जैसे तुम सारी चीज़ें जो चम्मच से स्पैचुला से ही करती हो, तुम भी तो बहुत सारी चीज़ें हाथ से ऐसी करती हो ना। तो भाई अब तुम सारी चीज़ें हाइजीनिक पर कर कर दिखा रही हो, वाह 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 वाह। कट मारा गया है और ये कहा गया होगा कि तेज़ी तेज़ी से ना प्रेस करके उसको बेलना जिससे कि वो चिपक जाए, और वही हुआ भी। तो वो कस के जब उन्होंने बेला तो वो प्रेस करने की वजह से चिपक गया, क्योंकि बीच में जब उन्होंने जब वो एक घी लगा रहे थे, कुछ लगा रहे थे, तो जो नीचे की परत होती है अगर उस पर अच्छे से आटे को डस्ट नहीं किया जाए तो वो नीचे वाला हिस्सा बेलन पे चकले पे चिपक जाता है, और वो चिपक गया। उन्होंने कहा अरे रे रे ये ख़राब हो गया, कोई बात नहीं, इसको वापस चिपका दो और इसको रख दो अब। तो उन्होंने वापस चिपका दिया और लगा दिया। तो कहती है कमाल का टैलेंट है, वाह कमाल का टैलेंट है, या तुम्हारा सिखाया पढ़ाया टैलेंट है। और आई बात इसकी शेप से मैं कहती हूँ कोई फ़र्क नहीं पड़ता, चलो शेप जैसी भी है, लेकिन सेका कितना बढ़िया भाई, मैडम से तो ज़्यादा अच्छा ही सेक लिया। ये डब्बा कैसे सेकती है तो सबको पता है, या तो जला देती है या तो कच्चा है। अपने ही पराठे की खुद ही बुराई करती हुई नजर आ रही थी कि लोग बता रहे हैं कि कच्चा है, ये लोग कह रहे हैं कच्चा है, मतलब अम्मी और इनका भाई और वो सब कह रहे हैं कच्चा है, लेकिन इनको कच्चा नहीं लग रहा था खुद का। और अगले दिन सेके तो वो ज़्यादा सेक दिए, जला दिए। फिर बुलाकर कहती हैं कि देखो ये रूम हमारा सेट हो गया है और पिज़्ज़ा ने ये संभाल दिया है और ये रख दिया है, धुले हुए कपड़े नीचे फेंक दिए, मतलब संभालने का ऐसे एंगल से शूट किया है। वैसे कमाल की कैमरा मैन है भाई डब्बा, ये तो तारीफ़ के लायक है। ऐसे एंगल से शूट किया है कि कमरा साफ सुथरा दिखाई दे रहा है, लेकिन फिर भी खुद ने ही बता दिया है, क्योंकि पता है कि जितने दिख गए हैं वो इतने तो आ ही जाएंगे कैमरे में, क्योंकि कम-, कमरा ज़्यादा बड़ा नहीं है। तो वो कपड़े दिखाई दे गए हैं कि जितने भी धुले हुए कपड़े थे वो उठा के बेड पे से नीचे फेंक दिए गए, और खुद ने बता भी दिया कि पिज़्ज़ा ने वो कपड़े नीचे फेंक दिए हैं और उनकी जगह पे इसको लिटा दिया है यहाँ पर, यानी कि फनी की जगह पे ढोलू को, ढोलू सॉरी ढोलू तो हम कहते हैं, हमारे यहाँ पे भी इससे भी बड़ा एक टेडी बियर है मेरी बेटी का, तो उसका नाम हमने ढोलू रखा हुआ है। तो <laughs> कभी वो उसको रेडू कहती है, कभी उसको रेडी कहती है, कभी उसको जो है ढोलू कहती है। <laughs> सॉरी मैंने ढोलू बोला, मतलब वो टेडी बियर को लिटा दिया है <laughs> वहाँ पे। फनी आके चिढ़ जाते हैं और मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ, पीछे से परी हंस रही है कि मेरे ढोलू की बारी आ गई है और नाटक करके दिखाते हैं, ये क्यों लिटाया, वो भी मेरी जगह पे, इसको फेंको, ये तो मुझे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं है। सब क्रिएट किया हुआ कंटेंट है, सही नाम दिया है लोगों ने इनको, निब्बा निब्बी। और फिर मंगाती है अपने रू बेबी के लिए, यानी कि भतीजे के लिए एक गडूलना। गडूलना जिनको नहीं पता उनको हम बता दें, एक लकड़ी का ट्रायंगल टाइप का एक गडूलना टाइप का एक ऐसा सपोर्टर होता है जिसके सहारे से बच्चा जब थोड़ा थोड़ा एक एक दो दो कदम बढ़ाकर अपने आप से खड़े होके एक एक दो दो कदम बढ़ाता है ना, तो उसको सहारा मिलता है उससे चलने का। हालांकि वो थोड़ा सेफ नहीं होता क्योंकि आजकल उसके अल्टरनेट आने लगे हैं, वो कवर्ड होते हैं बाकायदा, बच्चे को उसमें बिठा दो तो बच्चा चलना और पैर मारना, मतलब अपने कदम को आगे बढ़ाना सीख जाता है और बहुत ही स्टाइलिश स्टाइलिश आते हैं। लेकिन वो ना मंगा कर, क्योंकि वो ऑलरेडी हमने देखा था, उनका भी पता नहीं किस तरीके का था वो, लेकिन वो ना मंगा के गडूलना मंगाया है। अब ये शेड करने वाली बात है, ये क्या है मुझे तो ये समझ में ही नहीं आ रहा, क्योंकि तुम डब्बा को कम मत समझो, क्योंकि लोगों की तरफ इतनी बातें उठ रही हैं, इतनी बातें उठ रही हैं इन सब चीज़ों को लेकर। लोग जो है ना बहुत ज़्यादा कमेंट करते हैं जनाब के और मैडम के व्लॉग में कि जो रू बेबी है उस वो सारी चीज़ें जो है अपने माइलस्टोन जो है वो बहुत ही देर से कर पा रहे हैं। मतलब चाहे बैठने का हो, दांत निकालने का हो, उठने का हो, चलने का हो, सहारा बिना सहारे के भी सही से बैठ नहीं पाता है वो, पेट के बल भी बहुत ज़्यादा नहीं होता है, चल पाता है, जैसे बच्चे घुटने चलते हैं, अल्टे पलटे ज़्यादा लेते हैं। तो जो बच्चा ये सब नहीं कर पा रहा उस बच्चे के लिए ऐसा गडूलना मंगाना, जबकि वॉकर्स के बाद वो वाला गडूलने पे आते हैं, शिफ्ट होते हैं। जब बच्चे उस वाले वॉकर में बहुत अच्छी तरीके से पैर मारना, आगे पीछे चलना, मूव करना और खुद के पैरों पर खड़े होना सीख जाते हैं ना, तब ये वाला गडूलना काम आता है, जिससे कि बिना सहारे के भी बच्चा चले, पकड़े और कुछ कदम आगे बढ़ाए। मेरे बेटे के लिए भी जो है ना उसके नाना ने ऐसे ही ला के दिया था स्टील का, वो तो बहुत ही अच्छा था। उसमें ना बैल भी लगी हुई थी, जो घंटी होती है ना, जैसे, अ, साइकिल में घंटी होती है वैसे। तो जैसे जैसे वो आगे चलता था उसके व्हील भी बड़े बड़े व्हील थे और जो सपोर्ट थी ना वो बहुत अच्छी थी और थोड़ा हैवी था वो, क्योंकि वो स्टील का था, तो उसकी वजह से ना लकड़ी के होते हैं हल्के होते हैं, तो वो गिरने का ज़्यादा चांसेस रहते हैं। तो पापा जो लेकर आए थे वो वैसा वाला लेकर आए थे, तो जब वो चलता था तो घंटी बजती थी, तो उसको और अच्छा लगता था। तो अब ये देख लीजिए, जब उस टाइम पर भी इस तरह के आते थे तो ये मैडम ने इस वाले को अब इस ज़माने में मंगाने का क्या मतलब था? ये shade करना था, या ये सब चीज़ें जताना था, या इसका क्या मीनिंग था, क्या सोच के इसने ये ऑर्डर करके मंगाया? इसको अच्छे से अच्छा स्टाइलिश वाला वो वाला वॉकर मंगाना चाहिए था, जिसको गडूलना ना कहकर वॉकर कहते हैं। वॉकर मतलब उसमें जब बच्चे को फिक्स कर देते हैं और फिक्स करने के बाद बच्चा अपने आप से चलता है। मैं एक स्क्रीनशॉट शेयर कर रही हूँ, प्लीज़ जरा स्क्रीन की तरफ देखिए। देखा आपने, ये कितने स्टाइलिश स्टाइलिश इस तरह के वॉकर होते हैं, जो कि बहुत अच्छी तरीके से म्यूजिक के साथ भी आते हैं, लाइटिंग के साथ भी आते हैं। उसमें टॉय इस तरह के होते हैं जो जिससे बच्चा फिंगर से उसको हिला हिला ढुला सकता है। उसमें ना टॉय टाइप के गुड्डे से टाइप के लटके होते हैं, या फिर इस तरह के लकड़ी के आते हैं, इस तरह के लकड़ी के आते हैं जो कि कभी बहुत पुराने ज़माने में चलते थे, ऐसे चला करते थे क्योंकि जब ज़्यादा स्टाइलिश इस तरह के नहीं हुआ करते थे जो अब चल रहे हैं। तो ये समझ लीजिए कि मेरा बेटा जब चलना सीखा था तो मेरे पापा ने उसको इस तरह का ला के दिया था। देखिए मैं स्क्रीनशॉट लगा रही हूँ ऐसे वाला। जब वो आगे चलता था तो उसमें घंटी बजती थी और घंटी बजती थी तो वो और ज़्यादा अच्छा लगता था उसको कि जब उसको वो आगे धकेलता था और चलाता था, क्योंकि घंटी बजती थी और उसमें कुछ गुड्डे गुड़िया ऐसे लटके हुए थे तो उससे भी वो खेलता था। देखिए ज़रा स्क्रीन की तरफ हम मैंने एक स्क्रीनशॉट लगाया है, इतना बड़ा है। जब उसको उसके नाना ने उस टाइम पर ऐसा वाला वॉकर ला कर दिया है जबकि वो चलने लगा था, और दूसरा वाला जो वॉकर था ना वो भी दिया था। तो जब वो उस पर अच्छे तरीके से चलने लगा then वो वाला गडूलना भी लेकर आए थे स्टील का, जो हम मैंने स्क्रीनशॉट शेयर किया है। और ये जो रू बेबी है अभी ना तो ये घुटने के बल चलते हैं, ना सही से बैठ पाते हैं, ना ही खड़े होने का तो सवाल ही नहीं उठता है। इवन कल हमने देखा था कल के व्लॉग में तो कि वो जो है दुपट्टे से खेल रही थी, वो थोड़ा थोड़ा सा आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा था, एक दो बार उसमें भी वो थक गया था। तो उसका जो प्रोसेस है ना, मुझे ऐसा लग रहा है कि वो थोड़ा थोड़ा सा स्लो है। होते हैं कुछ बच्चे। तो क्या ये जो काम किया है Chalu Appi ने बड़ी ही चालाकी के साथ, ये जानबूझ के किया है, क्योंकि ये रेडिट पे बहुत ज़्यादा एक्टिव रहती है और वहाँ इतने तरीके की बातें होती हैं और ये सबके मोस्टली कमेंट भी पढ़ती हैं, भाई भाभी की video के भी कमेंट पढ़ती हैं, अपनी video के भी कमेंट पढ़ती हैं। प्यार से खिलाते हुए तो हमने कभी नहीं देखा कि बच्चे को प्यार से ले रही है, ये दो चार घंटे के लिए अपने पास ले आई है, बस कैमरा लेके यहाँ से वहाँ, वहाँ से वहाँ घूमती फिरती नजर आती है। ये तो बहुत अच्छी बात है, प्लस पॉइंट है इनके पास कि इनकी एक ही बुआ है, मतलब रू बेबी की एक ही बुआ है। तो वो बुआ जो है क्या उसको प्यार नहीं आता उस बच्चे पे? क्या वो दो एक घंटे के लिए अपने घर नहीं ला सकती या दो एक घंटे के लिए वहाँ जा नहीं सकती? कभी ऐसा हुआ कि वहाँ से अपने घर ले आए, अपने घर पे उसको अपने हाथों से बना के कुछ खिलाए, उनसे भाभी से पूछ ले कि इसके फीड का क्या टाइम है या खाने का क्या टाइम है, उस टाइम पर उसको बनाकर खिला दे। भाई हम लोग बुआएं हैं, हम करते हैं, हमारे बच्चे थे उनकी बुआएं करनी उन्होंने भी किए हैं। तो ये तो मैं बिल्कुल ही अलग हिसाब किताब देख रही हूँ। ये सोशल मीडिया का हम साथ साथ हैं वाला झूठा नाटक है, इनका हिपोक्रेसी है। अब वो धीरे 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 बेपर्दा होती चली जा रही है। बहुत सारे लोगों को समझ आ गई है इनकी हिपोक्रेसी, बहुत सारे लोगों को समझ आ रही है और बहुत सारे लोगों को समझ आ जाएगी, क्योंकि झूठ की जो उम्र होती है ना वो बहुत ज़्यादा लंबी नहीं होती है। फनी से कहती है आपके पास थी बचपन में? कहती है हाँ, तुम हमें क्या पता हमें थी या नहीं थी। तो कहते हैं और तुम्हारे पास थी? तो कहती है हाँ हमने तो इससे चलाया है। तो कहते हैं कि तो हम तुम्हारे तुम पुराने ज़माने के होगे, तुम्हारे पास नहीं थी हमारे ज़माने। अरे डब्बा मैडम, ये जो तुमने मंगाया ना ये पुराने ज़माने का है। आजकल का जो ज़माना है ना वो स्टाइलिश वॉकर का ज़माना है, इसको गडूलना बोलते हैं। हालांकि वो भी काम वही करता है, लेकिन जो वॉकर होता है वो फुल सपोर्ट वाला होता है और पहले जो है ना वही आता है। अगर आप फर्स्ट क्राई पे या और भी जो भी बेबी ब्रांड्स हैं उन पे सब पे देखोगे ना तो वही आते हैं, ना कि ना कि ये आते हैं। आपने अमेज़न से ये ऑर्डर करके तो मंगा लिया, पहले फर्स्ट क्राई जाके वहाँ चेक भी कर लेती कि जब बच्चा इतने मंथ का हो जाता है और पहले कदम चलता है तो उसके लिए क्या कौन सा चीज़ें चाहिए होती है। वैसे तो बड़ा ब्रांड ब्रांड खाती हो वो, जहाँ भाई को और भतीजे को और बहन को और भतीजे को देने वाली बात आती है ना, और भाभी को देने वाली बात आती है, तो भाई तुम्हें पॉकेट याद आ जाती है। उनसे महंगे महंगे गिफ्ट तो ले लेते हो, चाहे भले ही वो फर्स्ट कॉपी ही क्यों ना हो, तो फर्स्ट कॉपी भी बहुत महंगी आती है। लेकिन जब इनको देने वाली बात होती है ना Chalu Appi की, तो Chalu Appi दिमाग लड़ाती है। तो सही कहती हैं इनका भाई भाभी कि बहुत चालाक है ये और बहुत ही कंजूस भी है ये, जो कि टाइम टू टाइम जो है ना अपनी कंजूसी का ये प्रूफ देती रहती है। Chalu Appi को पता तो है नहीं, अपने व्लॉग शूट करने के चक्कर में पता नहीं होता कुछ भी दिन दुनिया के आसपास क्या चल क्या रहा है। भाई इतना सा तो घर है, कोई ऐसा लंबा चौड़ा घर महल तो है नहीं तुम्हारा, जो तुम्हें ये ना पता हो कि प्याज कौन सी जगह बैठकर कट रही है और कौन काट रहा है। जब प्याज कटती है तो पूरे घर में जल हो जाती है, ठीक है ना। तो कुछ सब्जियां कटवाई है, किस लिए? क्योंकि चिकन समोसे बनाने हैं इनको, वो भी किससे? जो पट्टी आती है ना उस पर, जो रेडीमेड पट्टी आती है बनी बनाई, उससे। अब खुद को तो आता नहीं है, बहन से सीखना है, शर्म तो आती नहीं है कि अपने से आधी उम्र की आपकी बहन है, उसको सारी चीज़ें आती है, तुम उससे सीखती हो। तो भाई तुमने ज़िंदगी भर क्या किया है? जब वो छोटी थी तब तुमने क्या किया, और जब वो थोड़ी थोड़ी बड़ी हो रही थी तब तुमने क्या किया, और अब वो बड़ी हो गई है तब तुम क्या कर रही हो? तो कहती है कि हमने ये फनी से कटवा, हमने ये उससे कटवा लिया अपना इर-, इरशाद से, यानी कि जो इनके, अ, हेल्पर है उनसे कटवा लिए। तो फनी पीछे से चिल्ला के कहते हैं इरशाद से कटवाए हैं, मैंने काटे हैं मैंने, मतलब वो ये कह रहे हैं कि मेरा क्रेडिट तुम किसी और को दे रहे हो। अच्छा अच्छा, हमें पता नहीं था ये फनी ने काटे हैं। क्यों भाई, तुम्हारा इतना बड़ा महल है कि जो तुम्हें ये नहीं पता कि महल के कौन से कमरे में बैठ के प्याज काटे जा रही हो, तुम्हें आंखों में झल नहीं लग रही थी, तुम्हें पता नहीं चल रहा था प्याज कहाँ पे कट रही है। चल झूठी, बनाते बनाते बीच में छोड़ के चली गई होगी। तो पैन में तेल और जीरा डाल के और आके वापस कहती है ये तेल में जीरा किसने डाल दिया? तो कहते हैं हमने डाल दिया है, हमने बेबी हमने डाल दिया है, क्योंकि तुम चली गई थी तो हमने सोचा तुम्हारे लिए आसान हो गया। ओह how sweet baby, आपने मेरा कितना काम आसान कर दिया, सिर्फ एक जीरा डालने से इतना काम आसान हो गया। <laughs> मुझे तो सचमुच में बहुत हंसी आ रही थी। चिकन के समोसे जो बना रही है उसकी जो स्टफिंग तैयार कर रही है उसमें कुछ मसाले डाल रही है। तो आपने गौर फरमाया वहाँ पे कुछ मसाले तो डब्बे में रखे हुए थे और जो हल्दी रखी हुई थी ना वो पैकेट में रखी हुई थी। क्यों भाई तुम्हारे पास डब्बे नहीं थे इनको शिफ्ट करने के लिए, जिसमें उसमें जार में डाल कर रखे। एक तरफ तो किचन को समेटने का, अच्छा करने का, सबको सीख देती रहती हो, बताती रहती हो अपनी अम्मी को, अम्मी ये मत करो, अम्मी वो मत करो, और तुम इतने दिन से अपने किचन में सारे काम कर रही हो, किचन चला रही हो, तरफ तुम्हारे और दूसरी तरफ तुम्हारे पास जो है ना जार तक नहीं है उसका हल्दी का, पैकेट से ही डाल रही हो। वाह यार, बड़ी अच्छी ऑर्गेनाइजर हो तुम। एक तो उस लड़की ने कमरा ठीक किया, वहाँ टेडी बिछा दिया, तो भाई उसने बहुत बड़ा गुनाह कर दिया। उससे पूछ रही है अरे पिज़्ज़ा तुमने वहाँ पे ये टेडी क्यों बिछा दिया, फनी भाई गुस्सा हो रहे। और फनी भाई गुस्सा हो रहे, पहले पता तो कर लो फनी भाई वाकई में गुस्सा हो रहे या तुम्हारा कंटेंट है ये भी। वो पीछे से लस्सी फेंटते फेंटते कहते हैं नहीं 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 नहीं, माफ़ कर दिया, माफ़ कर दिया। भाई वाह, क्या कोऑर्डिनेशन है दोनों हस्बैंड वाइफ में। ओह सॉरी, निब्बा निब्बी में बेस्ट है आपकी लस्सी। तो एक काम करेंगे, हम अपने रेस्टोरेंट में ना एक मेन्यू में आपकी लस्सी भी रखेंगे, ठीक है फनी भाई, कम से कम आपको अपने रेस्टोरेंट में वो एक जॉब तो दे दी है। देखो भाई ऐसे बहुत सारे पॉइंट्स हैं, मैं कवर करूंगी डेफिनेटली, क्योंकि इस टाइम मुझे लेट हो रहा है, क्योंकि video अभी डालनी है। तो अब ये मैं कुछ पॉइंट यहीं तक ही ख़त्म करती हूँ। video पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा, और हाँ, और बहुत आगे के पॉइंट्स देखने के लिए ना कल एक पॉडकास्ट आएगा, उसको डेफिनेटली सुनिएगा और अपने पॉइंट ऑफ व्यू जरूर शेयर करा करें। अच्छा लगता है जब आप अपने चटपटे से पॉइंट ऑफ व्यू शेयर करते हैं। कुछ अच्छे भी होते हैं, कुछ नेगेटिव भी होते हैं। जो नेगेटिव होते हैं वो भी मोस्ट welcome, और जो अच्छे होते हैं वो तो मोस्ट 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 welcome. तो प्लीज़ कमेंट जरूर छोड़ा करें। चलिए मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट video में। टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।